कैसी हो? मैं आपको एक छोटा सा बात बोलने वाली हूँ। देखिए, ये मेरा एप्पल ट्री है और इसका उम्र करीब करीब दो साल होगा। लेकिन ये क्या हुआ था, ये एक ही ब्रांच था इसका, ये जो ब्रांच, और ये पतला होते होते पूरा छः फीट के ऊपर लंबा हो गया और ऊपर थोड़ा सा ही पत्ता लग होता था, बस इतना सा ही पत्ता इसको निक, इसका निकल रहा था। और ये अभी तो दिखने में इतना बुशी है, इतना ब्रांचेस है, वो कुछ नहीं था। तो फिर मैंने उसको क्या किया, ये जो मेन ब्रांच उसका था, हाँ, ये जो मेन ब्रांच था उसको टान के रस्सी से, देखिए अभी भी रस्सी लगा हुआ है, अभी मैं इसको BENT नहीं कर पाऊँगी, बहुत सारे ब्रांचेस है, हाँ, इसको टान के मैंने ऐसे बाँध दिया था। देखिए इसको ऐसा पूरा हाफ यू शेप में, सॉरी यू शेप में मैं इसको ऐसा दबा के इसके साथ बाँध दिया था। वो पूरा एक ऐसा होके था, हम्म, ऐसा होके पूरा देखिए BENT होके पूरा था। जैसे था उसके कुछ दिन के कुछ कुछ ही दिन के बाद, हाँ, और सारे मैंने प्रूनिंग कर दी, मतलब एक एक खाली ब्रांच रख के, क्योंकि उसको खाना फिर रेडी का बनाना है ना, तो ऐसे वाले एक बुशी वाला ब्रांच रख के मैंने सारे इसको निकाल दी थी, मतलब प्रूनिंग कर दी थी। वो मैंने की थी शायद सितंबर में, हाँ सितंबर में कर दी थी। और ये है आपका दिसंबर। अब देखिए कितना बुशी बन गया है, देखिए कितने सारे ब्रांचेस निकले हैं। और आगे एप्पल होगा ना होगा ये तो दूसरी बात है, लेकिन मेरा जो प्रॉब्लम था, एक ही ब्रांच था और सो सूखा सूखा पूरा मरियल सी, और उसमें ना तो कोई हलचल ना तो कोई <laughs> बड़ा हुआ, बिल्कुल एक सूखा सा लंबा सा छः फीट का करीब करीब ब्रांच था, एक ही ब्रांच था बस। और अब देखिए, मैं देखिए कितना कितना बुशी हो गया और फिर भी नया नया उसका निकल रहा है देखिए। हाँ, तो अगर आपके पास एप्पल का ट्री हो, प्लांट हो और ऐसे ही मरियल सी हो, तो आप ऐसा करो, उसके कोई भी एक कोई दो तीन ब्रांच ले लो, उसको पूरा BENT करके हम्म, रस्सी से बाँध दो और सारे ये जो पत्ते ना उसको झाड़ दो, उसको रखो नहीं पत्ते, क्योंकि वहीं से उसका फूटेगा, कलियाँ जो फूटेगी ना, जो नया साख जो निकलेगी वहीं से निकलेगी, हाँ यहीं से सब निकलेगी। तो उसको पूरा निकाल दो दीजिए और थोड़े से रख दीजिए उसका खाना बनाने के लिए, क्योंकि ये उनका चुल्ली है ना, फिर खाना पकाएगी कहाँ, ठीक है। <laughs> और उसके बाद ये है आपका रिज़ल्ट, देखिए ये होगा आपका रिज़ल्ट, ठीक है ना, ये होगा आपका रिज़ल्ट, बिल्कुल बूशी बन जाएगा। और अभी तो समय हो गया है, मैं इसका जो इसका जो मिट्टी है, सॉइल है, उसको मैं कल से खोद के रखी थी। ऊपर का मिट्टी बहुत सारा निकाल दिया और मैंने एक मिक्स फ्रू, मिक्स्ड फर्टिलाइज़र बनाती हूँ। वो कैसे बनाना है इसका अगले वीडियो में देखिए। ये वीडियो का अगले वीडियो में मैंने उसको डाली है, उसको देख लीजिए क्या क्या मिलाना है, कैसे कैसे मिलाना है, क्या कितना क्वांटिटी में मिलाना है। बस वही मेरा एक ही एक ही मेरा फार्मूला है, ऐसे बना देती हूँ। और अगर आपके पास समय है तो वो जो मिक्स्ड फर्टिलाइज़र उसको बना के एक महीना या दस पंद्रह दिन उसको ज़रा सा पानी में, पानी का छींटा अच्छे से डाल के उसको भिगो के रख दीजिए, ढक के एक छाया में रख दीजिए। उसके बाद एक दिन का पूरा धूप लगाइए। एक दिन का पूरा धूप लगाने के बाद वो आपका प्लांट्स में डालिए। लेकिन मैं इतना समय नहीं ले पाऊँगी क्योंकि मेरे प्लांट्स में जो आम के प्लांट है और जो दूसरे फल का प्लांट है उसमें अब फूल आ गया है, तो इसीलिए मैं और मैं बिना रखे मैं अभी से डाल देती हूँ। हाँ, अगर आपके पास समय हो तो आप ऐसे करके डालो। हाँ, उसको दस पंद्रह दिन पानी का छींटा मार के ढक के रख दो एक छाँव में, छाँव की जगह में। फिर उसको खोल के एक दिन का पूरा धूप लगा दो। धूप लगा देने के बाद अपने प्लांट के ग्रोथ के अनुसार, उसके एज के अनुसार और उसके कंटेनर के अनुसार आप खाद डालिए। ऐसे नहीं कि बहुत खाद डालने से बहुत मिल जाएगा, वो ऐसे नहीं है। हाँ, बच्चों को अगर हम ज़्यादा खिला देंगे तो क्या करेगा, रोने लगेगा ना। ऐसा ना करें, जितना चाहिए उतना ही अंदाज से दीजिए, ठीक है। और कैसे देना है, मैं जस्ट ये वीडियो का पहला जो वीडियो है उसमें मैंने दिखाई है, आप अगर चाहते हो आप देख सकते हो। और मुझे इनकरेज करने के लिए प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, इनकरेज करिए, चाहे सही लगे हो चाहे गलत लगे हो, प्लीज़ कमेंट करिए। कमेंट करने से मुझे पता चलेगा। देखिए कीड़ा, देखिए, देखिए ना, ये बहुत डेंजरस कीड़ा है, ये सब पत्ता खा लेता है। इसके लिए भी मेरे पास एक है दवा, उस वो ब्लाइटॉक्स है। अब देखती हूँ कल या परसों ब्लाइटॉक्स डालूँगी तो वीडियो दे दूँगी। हाँ, वो जितना उड़ा देंगे वो फिर से आ जाएगा, क्योंकि उनको ये नरम नरम मीठा पत्ता खाना बहुत पसंद है। देखती हूँ क्या करना, वो गट जैसे पत्ते में ना छेद कर देते हैं वो, तो उसको भी देखना पड़ेगा, वो मैं डालूँगी, ठीक है। Thank you for watching. Please मुझे सब्सक्राइब करिए, एंजॉय करिए, एनकरेजमेंट दीजिए और कमेंट, ढेर सारा कमेंट्स भी करिए, ठीक है। Thank you for watching.